तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा मार्ग अनेक छे पन टोच तो एकत छे श्री रामकुष्ण मिशन अने श्री रामकुष्ण मत भारत मां स्थपायली आ संस्थाओ विश्वनी एवी एक मत्र संस्था छे कि ज्यां सर्व धर्मों नों जाहेर मां समान भावे स्विकार करवामां आग्यों छे आजमी तारीके देश अने विश्व ज्यारे विपत गामी परीबोलों ना हाथ मां जक्राइद है आँचे त्यारे मिशन अने मत द्वारा जे प्रवरुत्यों स्थापना काले ठती रही छे तेना तर्कमा के तेना आयो जुल्मा कशोज फिरफार कर्या वगर जीव मत्र माटे प्रवरुत्यों ठाई रही छे मेन मेकिंग एजुकेशन नी वाद करनात, स्वामी विवेकानन द्वारा बहुच चायत थी स्थाप्पमा आविलिया संस्था, विश्वनी एवी संस्था छे, कि जे मवर्षोती नानकडा अक्षर नो, कि उद्देश नो, कागल उपर के वेवार मा फेलफार करवामा आजलो अनुकानने छे, कि स्वामी विवेकानन द्वारा बहुत गुरु मढ़े हाता, कि जे गुरु एक क्यारे पोते अनुभव कर्या सिगाई नी वात करी ना हाती। श्री रामकृष्ण परवम्हंस एकले कहवाया के ते उपतनो जीवन अनेक धर्मो मा गाली ने वरत रामकृष्ण बने आहता। रामकृष्ण देवे बहु नोखो प्रयोक करे वा पृत्वी उपर। बदाज धर्मों नो एमने खूदे अनुभव करे। हिंदूों नी जें कंषाधना करी। मुसल्मान बनीने मुसलीमध धर्मनी करी। बुद्ध नी जें बहुद्धार्मनी साध्ना करी। आवँ किया रे कोई करू नो थूँ। कारण के जे वो एक मार्क थीज टोंचे पूंची गया, ते वो संतुष्ठ थाई गया, एटले ते वो हवे बीजा मार्क वीशे किम कोई आगलवात करी शकें, परन्तु रामकुष्ण देव, वो मोटी अनो कमपाना देव हता, एक स्थाने पूंचया पछी फरी पाँछा, ए कोई बीजो मार्क पकड़ीने त्यां थी उपर चड़ता, आउँ एमने अनेक वार्क करियो हतु, कारण के दुनिया ने ते वो कही शके, के मारा अनुभावना आधार उपर थी स्पष्ट कहूं छुके, बाज रस्ताओ, एकज शिखर उपर पूंचारे शे, श्री रामकु जीवन मां अबल मामुकेली होई, अने तेमना आधार उपने कलू होई, के बाज धर्म मां सत्य छे, उदार ता छे, सहिश्नु ता छे, श्री रामकुष्ण देवना आ नीजी अनुभावना आधारे, ते वो प्रस्थापित करियों, के बाज धर्मों तो एक जटोच उपर पहुँचे छे, तेवो एक पुँची ने प्रयोक करियो, अथवा प्रयोक करी ने पुँचता रहा, आश्चने निवात एछे, के बंगाल मां एक प्रचलित सक्खी संप्रदाई छे, के ज्यां तेवो सव पोतानी जातने सक्खी माने छे, अने ना परमात्मा कृष्ण छे अने पोतानी नजिक मां भगवान श्री कृष्ण ने मूर्ती लाकी ने सुवे छे, जाने कोई पतनी पोताना पती ने चाती उपर चापी ने सुद्धी होई, रामकृष्ण देवे आ पंथनी पन साधना करी, पन आ साधना दर्म्यां एक बहुँच अनोखी घटना गटी, और कल्पन यह घटना गली, सक्खी संप्रधायना लोको तो रात पूर्ता पोतानी जातने स्त्री गणावता था अने स्त्रियोना कपड़ा पेरता परन्तु कोई जोवे नहीं तेनी कारजी लेता अने धर्मने क्रिया पूरी करता, परन्तु रामकृष्ण देवे तो जे कर जाते करें, ते वो तो दिवस दिर्म्यान पन स्त्रियोना अज कपड़ा पेरवाला गया, वची राज्शू ने दिवस्चू एमा फरक्षा मढ़े राखो, दिवस्चन पन कुष्ण नी मूर्ती चाती साथे लगावी ने फरता रहा, औने एक अनो को चमतकार थेयो, जनो स तन वधीने स्त्रियो जेवा थावाला गया, तेवनी स्त्री नी भाव द्रशा माज जीववान उबनवाला गया, कोई तो कहे चे के रामकृष्ण देवने मासिक धर्मपन शरू थयो, यह बऊज अप्पूर्वकर ना हती ही, रामकृष्ण देव चाले तो पन स्त्री नी चाल थी चाले, आहसान थी, बहु अभ्यास करिये तो पन आपने मुश्केल पड़े, और रामकृष्ण देवे, आग करूनो तू पड़ियो, परन्तु तेवो यह तो साधिना मारक पकड़े होतो, तेथी तेवो सर्वांगी स्त्री बनीने पूरो समय चीववाला गया, यह चाल ने ओड़क्वी मुश्केल पड़े, यहमनो अवाज बड़ला वाला गयो, पूरुष्ण अवाज माथी भेद थयो, स्त्री जेवो अवाज था वाला गयो, ने नाजुक और एक दम जिनो अवाज थाई गयो, चो महिना सुधी यहमनी साधिना चाली, और चो महिना दीरे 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 नाना खवाल आ गया, दीरे दीरे इमनी चाल बड़ली, दीमे दीमे इमनो अवाज पाच व आगयो, और दीमे दीमे तमनो मासिक धर्म बन दथा यो अनुबव आ वातनों हुल्वने तमें करी शक्किये अनुबव सकी संप्रदाई करी शके अनुबव साधा धर्मना लोको करी शके पण एवो अनुबव के जेना आदारे तमारा देह नी रचनामा फेर पारत होँआ लागे तेने अनुबूटी के वाइचे श्री राम कृष्ण देव परम हंसनुस्थान एतले प्राप्त करी शक्या के तेमने अनुभूती करीने समाजने कयों के बढ़ा मार्ग एकज चग्याए जटा होई चे तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा